देश में एर कनेक्टिविटी का ज्यादा से ज्यादा विस्तार हो, हमारे एरपोर्ट का विस्तार हो, ये आज समय की मांग है. बैंगलूरू एरपोर्ट का नया टर्मिनल, इसका उप्योग करने वाले पैसेंजर्स के लिए नई सुविधा लेकर आएगा. आज भारत दुनिया में एर ट्राविल के सबसे तेजी से बढ़ने वाले मार्केट में से एक है, जिस तरह देश आगे बढ़ रहा है, उसी तरह एरपोर्ट्स पर पैसेंजर्स की संख्या भी बढ़ रही है. इसलिए हमारी सरकार देश में नए एरपोर्ट्स का भी निर्मार करा रही है. 2014 से पहले, देश में, सत्तर के आसपास एरपोर्टें, 70, अब इनकी संख्या, 140 से जादा हो गई है. डबल, बढ़ते हुए ये एरपोर्ट्स हमारे शहरों का बिजनेस पोटेंशल बढ़ा रहे हैं. नव जबानों के लिए नए आउसर भी बना रहे हैं. साथियों, आज पुरी दुनिया में, भारत में निवेश के लिए जो अबुत्पुर्व विश्वात बना है, उसका बहुत बड़ा लाप करनाटका को भी मिल रहा है. आप कल्पना कीजिए, बीते तीन वर्ष, जब पूरी दुनिया कोविड से प्रभावित रही, तब करनाटका में लगबग चार लाग करोड रुपिय का निवेश हुआ. पिछले वर्ष, FDI को आकर्थित करने में, करनाटका देश में अग्रणी रहा है. और ये जो निवेश हो रहा है, ये सिर्फ आईटी सेक्टर तक सिमित नहीं है, बलकि बायो टेक्नलोजी से लेकर, डिफेंस मैनिफेक्टरिंग तक, हर सेक्टर का यहां विस्तार हो रहा है. देश में एरक्राफ्ट और स्पेस्क्राफ्ट इंडिस्ट्री में पचीश प्रतीशद हिस्सेदारी, ये हमारे करनाटका की है. देश की सेना के लिए, जो एरक्राफ्ट और हेलिकॉप्टर हम बना रहे हैं, उसमें से लगबग सत्तर प्रतीशद यही बनते हैं. देश में एलेक्ट्रिक वेहिकल मेनिफेक्टरिंग में भी करनाटका बहुत आगे हैं. करनाटका में काम करनाटका में काम करनाटका और ये लगातार बढ़ रही है. ये सुब कुछ इसलिए हो रहा है, क्योंकि आज करनाटका डबल इंजिन की ताकत से चल रहा है. आज बात चाहें गवनेंस की हो या फिर फिजिकल और डिजिटल इंफा सेक्टर के निर्मान के भारत एक अलग ही लेक्ट काम कर रहा है. हेलो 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 दुनिया हैरान होती है जब भारत के डिजिटल पेमेंट बीम यूपी आई के बारे में सुनती है क्या आठ वर्थ पहले एक कल्पना करना भी संभव था मेरी इंडिया 5G टेक्लोलोजी क्या ये सोचा भी जा सकता था इन सब में बैंगलुरू के युवाओं की यहां के प्रोफेशनल्स की बहुत बड़ी भूमिका है 2014 से पहले के भारत में ये चीजें कल्पना से परे थी इसका कारण ये है कि तब जो सरकारे थी उनकी सोच ही पुरानी थी पहले की सरकारे स्पीड को लगजरी तो स्केल को रिस्क मानती थी हमने ये धारनाट बदल दिये हैं हम स्पीड को भारत की आकांच्छा मानते हैं और स्केल को भारत की ताकत मानते हैं इसलिए आज भारत पी-एम गतिशक्ती नेशनल मास्टर प्राण के तहर देश में इंफ्रास्ट्रक्टर का विकास कर रहा है हम सभी साक्षी हैं कि कैसे अतीत में इंफ्रास्ट्रक्टर के निर्मान में सबसे बड़ी समस्या तानमेल की रहती थी जितने ज्यादा विभाग जितनी ज्यादा एजन्सिया उतनी ही देरी निर्मान में होती थी इसलिए हमने तैक किया कि सब को एक प्लेटफर्म पर लाया जाए आज पी-एम गती सक्ती नेश्टरन मार्कलर प्रान के तहट पंदरा सो से ज्यादा लेयर प्याएं डेटा विभिन्ने एजन्चियों को सीधे उपलब्द हो रहा है आज केंद्र और राज सरकारों के दर्जनों मंत्रा लए दर्जनों विभाग इस प्लेटफर्म से जुड़ चुके है आज देश नेशनल इंफ्रासेक्टर पाइपलाइन के तहट इंफ्रा पर लगबग 110 लाग करोड रुपिये के निवेश का लक्ष लेकर चल रहा है ट्रांस्पोर्ट के हर माध्यम एक दूसरे से जुड़े एक दूसरे को सपोर्ट करें इसके लिए देश का बल पुरी ताकत मल्टी मोडल इंफ्रास्रक्टर पर है कुछ समय पहले ही देश ने नेश्टल लॉजिस्टिक पॉलिसी भी लॉंच की है यह पॉलिसी देश में ट्रांस्पोर्टेशन का खर्च कम करने ट्रांस्पोर्टेशन को इनोवेटिव बनाने में मदद करेगी साथयों भारत को विक्सित बनाने के लिए फिजिकल इन्फ्रास्रक्टर के साथ ही डेश के सोशल इन्फ्रास्रक्टर का भी मजबुत होना उतना ही आवश्यक है मुझे खुशी है कि करनाटका की डबल इंजिन सरकार शोचल इंफ्रा पर भी उतना ही ध्यान दे रही है बीते आट वर्षों में देश में गरीबों के लिए साड़े तीन करोड घर बनाए गए है यहां करनाटका में भी गरीबों के लिए आट लाग से जादा पक्के घरों को स्विकृति दे गई है जल जीवन मिशन के तहट सिर्फ तीन वर्षों में ही देश में साथ करोड से अधिक घरों में पाइप से पानी की सुविदा पहुँचाई गई है करनाटका के भी तीस लाग से जादा ग्रामिन परिवारों तक पहली बार पाइप से पानी पहुचा है आईश्मान भारत युजना के तहट देश के चार करोड गरीबों को अस्पताल में मुप्त इलाज मिला है करनाटका के भी तीस लाग से अधिक गरीब मरीजों ने युजना का लाब लिया है मुझे खुशी है इन सुविदाओं की सबसे अधिक लाभारती हमारी माताएं हैं हमारी बेने हैं हमारी बेटिया है भाई यो और बेनों आद देश में छोटे किसान हो छोटे व्यापारी हो फिशर्मैन हो रेडी पट्री ठेले वाले हो ऐसे करोड़ों लोग पहली बार देश के विकास की मुख्य धारा से जुड़ रहे हैं पी-म किसान सम्मान निदी के तहट देश के एक दस करोड़ से अधिक किसानों के बैंक खातों में लगबग सवा दो लाग करोड रुपिय ट्रांसपर किये गए हैं करनाटका के भी पचपन लाग से जादा छोटे किसानों को लगबग ग्यारा हजार करोड रुपिय मिल चुके हैं पी-म स्वन इदी के तहट देश के 40 लाग से अधिक रहडी पट्री ठेले वाले भाई बैनों को आर्थिक मदद मिली है इसका लाब करनाटका के भी दो लाग से जादा स्ट्रीट वेंडर्स को हुआ है साथ्यों इस बार पंदरा अगस को लाल के लिए से मैंने अपने देश की विरासत पर गर्व की बात कही थी हमारी ये विरासत सांस्कृतिक भी है अध्यात्म की भी है आज भारत गवरोव रेल देश के आस्ता और अध्यात्म के सलों को जोड़ने के साथ ही एक भारत त्रेष्ट भारत की भावना को भी मजबूत कर रही है इस वर्थ अब तक देश के अलग-अलग हिस्सों के लिए इस ट्रेंड की नव यात्राएं पुरी हो चुकी है शीरडी मंदीर हो त्री रामाण यात्रा हो दिव्यकाशी यात्रा हो ऐसी सभी ट्रेंडों का यात्रियों को बहुत सुख़द अनुभव रहा आज करनाटका से काशी अयोध्या और प्रयाग राज के लिए यात्रा शुरू हुई है इससे करनाटका के लोगों को काशी अयोध्या के दर्सन करने में मदद मिलेगी भाई और बहनों भगवत भक्ती और सामाजिक सक्ति से कैसे समाज को जोड़ा जा सकता है इसकी प्रेणा हमें संत कनगदाज्जी से भी मिलती है एक तरफ उन्होंने क्रश्न भक्ती का रास्ता चुना और दूसरी तरफ कुल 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 वेंदू खोड़े दाड़ दिरी कहकर उन्होंने जाती के आधार पर बेदबाव को खत्प करने का संदेश दिया आज पुरी दुनिया में मिलेट्स यानी मोटे अनाच के महत्व को लेकर के चर्चा हो रही है संद्र कनकदाज जी ने उस दोर में ही मिलेट का महत्व स्थापित कर दिया था उनकी रतना थी रामधान ने चरीते उन्होंने करना टका में सबसे ज़्यादा पसंद किये जाने वाले मिलेट रागी का उदाहां देते हुए सामाजी समानता का संदेश दिया था भाई और भेनों आज हमारा प्रयास है कि बैंगलोरू शहर का विकास बैसे ही हो जैसे नाड़ प्रभू केम्पे गौड़ा जी ने कलपना की थी इन सहर की बसावट यहां के लोगों को केम्पे गौड़ा जी की महान देन है इस बसावट में उन्होंने जीन बारीक्यों का ख्याल रखा है वो अद्भूत अद्वितिया है सद्यों पहले उन्होंने बैंगलोरू के लोगों के लिए कॉमर्स कल्चर और कन्विनियन्स की योजना तयार कर दी थी उनकी दुर्द्रश्टी का फाइदा आज भी बैंगलोरू के लोगों को मिल रहा है आज व्यापार, कारोबार उसके रूप रंग बले ही बदल गए हो लेकिन पैटे आज भी बैंगलोरू की कॉमर्सियल लाइब लाइन बना हुआ है नाड़ प्रभू केंपे गोड़ा जी का बैंगलोरू की संस्कृत्यों को भी समिन्ज़ करने में हम योगदान है यहां का मशूर गवी गंगा धरेश्वर मंदीर हो या बसवन गुड़ी इलाके केम मंदीर इनके जरिये केम पे गोड़ा जी ने बैंगलोरू की संस्कृतिक चेत्रा को हमेशा के लिए जीवन्त बना दिया बैंगलोरू शहर के लोग इस सहर की ऐसी बेमिसाल वसाबट के लिए केम पे गोड़ा जी के हमेशा आभारी रहेंगे साथियों बैंगलोरू अंत्वराष्टिय शहर है इसे हमें अपनी विरासत को समारते हुए आदोनी इंफ्रास्टेक्टर से सम्रुद्द करना है यह सबका प्रयास से ही संभव है एक बार फिर आप सभी को नए प्रोजेस के लिए मैं बहुत बहुत बधाई देता हूँ पुझ संतगर ने आकर के असिरवाद दिये मैं उनका आभार व्यक्त करता हूँ और इतनी बड़ी तादाद में उमंग और उत्सा से भरे हुए करनाटर का के नवजवान करनाटर की माताई बहने यहां का किसान हमें आशिरवाद दे रहा है मेरवेश से आपका बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूँ धन्यवाद बहुत बहुत धन्यवाद मानने यह प्रदान मांत्री जी